फेस्टिव सीज़न में जब सब बिज़ी रहते हैं ना तो कुछ इंस्टेंट सा dessert सबको बनाना रहता है। तो मैंने बनाया ये ब्रेड से बनाया हुआ एकदम इंस्टेंट वाला dessert, जिसे आप लोग किसी को सर्व करोगे ना तो उन्हें ये देखने में और खाने में दोनों में ही बहुत अच्छे लगेंगे। तो चलो इसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये ब्रेड के स्लाइसेस लिए। ये नॉर्मल वाले ब्रेड है जो हम लोग डेली बेस पे यूज़ करते हैं। अगर आप लोग डाइट कॉन्शियस हो तो आप लोग इसमें आटा ब्रेड भी यूज़ कर सकते हो। इसके बाद यहाँ पर ब्रेड के जो साइड एड्स है ना, उन्हें हमने रिमूव कर दिया ताकि इसमें जो हम रेसिपी बनाए ना, उसमें एकदम फ्लफ़ी सा और सॉफ्टनेस सा फ्लेवर रहे। तो बस यहाँ पर जो साइड एड्स है ना, आप उसका एज अ ब्रेड क्रम्स भी यूज़ कर सकते हो। फिर उसके बाद एक ब्लेंडर में मैंने डाला शुगर, थोड़े से पनीर क्यूब्स, इलायची पाउडर, मिल्क पाउडर और एट लास्ट मैंने इसमें ऐड किए five to seven cashew nuts. अब सारी चीज़ों को हमें अच्छे से ब्लेंड कर लेना है और एकदम फाइन स्मूथी सा पेस्ट बना के तैयार करना है। ये हम अपनी स्टफिंग के लिए यूज़ करेंगे। और यहाँ पर आप देख रहे हो एकदम स्मूथ सा पेस्ट बन के तैयार हो चुका है, क्रीमी सा स्ट्रक्चर होगा इसका। फिर इसके बाद मैंने यहाँ पर लिया मिल्क और मिल्क को एक पैन में ऐड किया। इसके बाद इसमें हमने टेस्ट के अकॉर्डिंग शुगर ऐड किया और शुगर ऐड करने के बाद मेरे पास रखा था ये कस्टर्ड पाउडर ताकि इसमें और भी बढ़िया सा फ्लेवर आए। तो बस थोड़े से मिल्क में मैंने कस्टर्ड पाउडर को मिक्स किया और फिर इसी बैटर को उठा के मैंने उसी मिल्क में ऐड कर दिया। और ये करते टाइम याद रखना आपका जो गैस का फ्लेम है ना, उसे ऑफ करके इस कस्टर्ड मिल्क को ऐड करना है और सारी चीज़ों को मिक्स कर देना है। हल्का सा ये थिकीनेस हो जाएगा ना, उसके बाद मैंने यहाँ पर जो ब्रेड स्लाइस हमने कट करके रखे थे उसे हमने मिल्क में डिप कर लिया। और मिल्क में डिप करने के बाद हमने जो स्टफिंग बना के रखी थी उसे हम इसमें बीच में ऐड ऑन करेंगे। अब सारी चीज़ों को हम अच्छे से फोल्ड कर लेंगे। तो बस यहाँ पर मैंने इन्हें गोल गोल वाला शेप दिया और ये एकदम rasmalai जैसे बन के तैयार हो चुके हैं। इसके बाद मैंने एक बोल लिया, उसमें सबसे पहले हमने वो वाला मिल्क ऐड किया और ये सारे हमने जो rasmalai क्यूब्स बना के रखे थे उसे भी हमने इसमें एक लाइन से लगा दिए। अब ऊपर से थोड़ा सा मिल्क और ऐड किया और ऊपर से गार्निश किया इसमें रोज़ लीव्स और पिस्ताशियो। और ये देखिए, खाने से ज़्यादा तो ये देखने में ही इतना अच्छा लगता है। कोई भी फेस्टिवल में आप इसे सर्व करोगे ना तो सबको ये बहुत पसंद आएगा। मेरा तो ये फेवरेट है, तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना और वीडियो को लाइक करना।